दिग्रस शहर के गली मोहल्लों और बाजार परिसर के रास्तों की दुरावस्था से शहरवासी परेशान हैं। स्थानीय प्रशासन की उच्च कोटि की लापरवाही की बदौलत बारिश के मौसम में शहर के अधिकतर इलाके बदहाल सड़कों और गड्ढों के जाल में फंसे हुए नजर आ रहे हैं।
दिग्रस शहर के चौक चौराहों पर झुंड की शक्ल में इकट्ठा लोगों के बीच सबसे ज्यादा चर्चा अगर किसी बात की होती है तो राजनीति की होती है। कई राजनीतिक अंधभक्त अक्सर ये भाऊ वो भाऊ ये पार्टी वो पार्टी की शेखी बघारते नजर आते हैं। कई लोगों के बीच तो अपनी बुनियादी समस्याओं से ज्यादा आने वाले चुनाव की चिंता उन्हें सताती रहती है। इन्हीं सारे क्रियाकलाप से शहर की कई चाय टपरियां और नुक्कड़ आबाद है, लेकिन शहर की बुनियादी समस्याओं के मुद्दे पर सब हाथ के हाथ धरे बैठे हुए नजर आते हैं। एक तरफ राजनीति की गलियारों में जनहितैषी मुद्दों को खाने में स्वादानुसार नमक की तरह इस्तेमाल किया जाता है, तो दूसरी तरफ शहर की नागरिक सुविधाओं की देखरेख का जिम्मा संभालने वाले स्थानीय पालिका प्रशासन का तेवर आजकल खुले सांड की तरह बेपरवाह हो चुका है। यही वजह है कि शहर के अधिकतर इलाकों के रास्तों पर हल्की बारिश से पानी जमा होने से रास्ते तालाब की शक्ल में ढल रहे हैं। चौक चौराहों पर और बाजार लाइन की सड़कों पर गड्ढों के जाल शहरवासियों की फूटी किस्मत की जिंदा तस्वीर बन गए हैं। ऐसा नहीं है कि शहर की बुनियादी समस्याओं से राजनीति में सक्रिय लोग अनजान हैं, उन्हें सब पता है। इनमें से कुछ लोग जन सामान्य लोगों के मुद्दों को उठाकर अपना आक्रोश भी व्यक्त कर रहे हैं। वहीं कई लोग अपने राजनीतिक प्रभाव से समस्याओं को सुलझाने के बजाय कई तरह के मनोरंजन के आयोजन से जनता को लुभाने में लगे हैं। सोशल मीडिया पर शहर के कथित फर्जी नेताओं और भावी नगर सेवकों की चमकोगिरी देखने लायक है। सोशल मीडिया पर इन सक्रिय कार्यकर्ताओं की फोटोशॉप की कला इतनी महारत हासिल कर चुकी है कि उनके आगे प्रचार कंपनियों ने मानो घुटने टेक दिए हैं। इन सबके बीच आम शहरवासियों की बुनियादी समस्याएं जस की तस है। कचरा उठाने वाली घंटा गाड़ियां हो, सड़कों की दुरावस्था हो, नालियों की सफाई हो या चौक चौराहों पर ट्रैफिक की समस्या हो, इन सब विषयों पर बड़बोले नेताओं की बत्ती गुल हो चुकी है, जिसकी वजह से शहर के बुनियादी नागरिक सुविधाओं का विकास अंधकार में डूबता नजर आ रहा है। INBCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।